Karnataka भ्रष्टाचार पर कार्रवाई जारी, आय से अधिक संपत्ति के मामले में लोकायुक्त ने चौवन स्थानों पर छापे मारे, पैंतालीस दशमलव एक करोड़ रुपए बरामद। Karnataka लोकायुक्त ने शुक्रवार को राज्य के छह जिलों में पचपन स्थानों पर व्यापक छापेमारी की। भ्रष्टाचार पर चल रही कार्रवाई के तहत इन छापों में कई राज्य अधिकारियों के घरों को निशाना बनाया गया। एएनआई के अनुसार लोकायुक्त ने 12 राज्य अधिकारियों के आवास पर छापे मारे। बेंगलुरु शहर में छह अधिकारियों के आवास पर छापे मारे। बेंगलुरु ग्रामीण जिले में दो अधिकारियों के आवास पर छापे मारे। शिमोगा जिले में दो अधिकारियों के आवास पर छापे मारे। यदागिरी, तुमकुर में एक एक अधिकारी के आवास पर छापे मारे। अधिकारियों से संबंधित चौवन स्थानों पर छापे मारे गए और अभिलेखों की जांच की गई। अधिकारियों के अनुसार छापे बेंगलुरु, तुमकुरु, शिमोगा और यदगिरी में मारे गए अधिकारियों के अनुसार पीटीआई के हवाले से बताया गया कि इसमें शामिल नगर आयुक्तों में से एक राज्य के एक प्रमुख तटीय शहर में तैनात है। छापेमारी में इन्वेस्ट Karnataka फोरम, यादगीर जिला पंचायत, हेब्बागोड़ी में पशु चिकित्सा विभाग, श्रम विभाग, वाणिज्यिक कर विभाग, Karnataka औद्योगिक क्षेत्र विकास बोर्ड, बागवानी विभाग, कानूनी माप विज्ञान और भद्रावती ग्राम पंचायत सहित विभिन्न विभागों के अधिकारियों के परिसरों को निशाना बनाया गया। इसके अतिरिक्त रिपोर्ट के अनुसार मंगलुरु भी छापेमारी वाले स्थानों में से एक था। ये छापे Karnataka में सरकारी अधिकारियों के खिलाफ एक सप्ताह से भी कम समय में दूसरे बड़े पैमाने पर अभियान को चिह्नित करते हैं। 11 जुलाई को लोकायुक्त अधिकारियों ने नौ जिलों में तलाशी ली, जिसमें पैंतालीस दशमलव एक करोड़ रुपए की अनुपातहीन संपत्ति का पता चला। लगभग 100 लोकायुक्त अधिकारी उन तलाशी में शामिल थे जो दावणगेरे, चित्रदुर्ग, कोलार, मंड्या, मैसूर, हासन, बेलगावी और धारवाड़ सहित विभिन्न जिलों में छप्पन स्थानों पर हुई थी।
Approximate two point two K G gold four K G silver ಮತ್ತು ಟ್ವೆಂಟಿ ಫೈವ್ ಲ್ಯಾಕ್ಸ್ ಕ್ಯಾಶ್ ಪತ್ತೆಯಾಗಿದೆ. ಆ, ಆ ಚಿನ್ನದ ಬ್ಯಾಗನ್ನು ಪಕ್ಕದ ಮನೆಗೆ ಎಸಿತಾರೆ. ಸೊ ಅದು ಕೂಡ ನಮ್ಮವರು ಅಲರ್ಟಾಗಿ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಮಹಜರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ.